bahraich जनपद के बौंडी थाना क्षेत्र के बौंडी गांव में आज अचानक एक खूंखार तेंदुआ पहुंच गया। बताया जा रहा है तेंदुआ घाघरा नदी के कछार इलाके से भटकता हुआ बौंडी गांव के रिहायशी इलाके में पहुंच गया। भूख से बिलबिला रहे तेंदुए ने पहले एक व्यक्ति को निवाला बनाना चाहा जो खेतों से अलाव जलाने के लिए पत्तियां इकट्ठा कर रहा था। तेंदुए ने उस युवक पर हमला करके उससे नुकीले पंजों से नोच डाला, जिससे उसका पूरा शरीर खून से लथपथ हो गया। किसी तरह संघर्ष करके युवक वहां से अपनी जान बचाकर भागा है। इसके बाद थोड़ा आगे चलकर एक और युवक पर तेंदुए ने हमला कर दिया। उस युवक ने काफी देर तक तेंदुए से लड़ाई की। जब तक गांव के लोग हल्ला गोहर करने लगे तब तक तेंदुआ राजकीय हाई स्कूल बौंडी परिसर के पीछे पहुंच गया। आनन फानन में कॉलेज की प्रिंसिपल ने बच्चों को छुट्टी दे दी और पुलिस बुलाकर सभी बच्चों को सुरक्षित उनके घर पहुंचाया। कुछ देर बाद तेंदुआ एक सरसों के खेत में छिप गया, जिसे ग्रामीणों ने चारों तरफ से घेर लिया, लेकिन पास जाने की हिम्मत किसी में नहीं थी। मौके पर पहुंची पुलिस भी दूर लाठियां लेकर खड़ी रही। सूचना पर वन विभाग की टीम भी मौके पर पहुंच गई, लेकिन तेंदुआ वहां से फरार हो गया। 24 घंटे बीत चुके हैं, अभी तक आदमखोर तेंदुए का पता नहीं चल सका है। पूरा गांव इस वक्त दहशत में है। वह तो शुक्र है कि तेंदुए की तस्वीर कैमरे में आ गई, नहीं तो कुछ ऐसे जिले हैं जहां तेंदुए हमला करके चले जाते हैं और वन विभाग कहता है कि कुत्ते बिल्ली ने काटा है। कोई फोटो खींच कर तो तब मानेंगे कि तेंदुआ है। तो ये खबर आप देख रहे हैं bahraich जनपद के बौंडी थाना क्षेत्र के बौंडी गांव की, जहां से घाघरा घाघरा नदी काफ़ी नज़दीक बताया जाता है। और घाघरा के कछार से आज सुबह 10 बजे दिन दहाड़े ही एक तेंदुआ जो है आबादी वाले गांव में पहुंच गया। गांव में पहुंचते ही दो लोगों को उसने अपना निवाला बनाया। एक व्यक्ति को इतनी बुरी तरीके से घायल कर दिया है जिसकी तस्वीर हम आपको नहीं दिखा सकते। दूसरा यह व्यक्ति है जिसने काफ़ी देर तक तेंदुए से लड़ाई की है।